Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
जो सबसे डिफिकल्ट, सबसे महंगे टूल्स होते हैं, those are tools which are supplied by Cadence, Synopsys and Siemens. इन तीन के जो टूल्स हैं, what we call E D A tools.
दोस्तों, ये हैं India के I T minister Ashwini वैष्णव, जिन्होंने हाल ही में भारत में सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम डेवलप करने के फ्यूचर प्लान को एक मीडिया इंटरेक्शन में साझा किया, जिसके अंतर्गत उनतीस फरवरी को ही इंडियन गवर्नमेंट ने थ्री सेमीकंडक्टर प्लांट्स को सेटअप करने के लिए one point two six trillion rupees का इन्वेस्टमेंट अप्रूव किया है। ये प्लांट्स गुजरात के धोलेरा, असम के मोरीगांव और गुजरात के साणंद में स्थापित किए जा रहे हैं और सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक अगले सौ दिनों में इनका कंस्ट्रक्शन शुरू हो जाएगा। मगर अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर ये सेमीकंडक्टर होता क्या है, तो हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साल दो हज़ार चौदह में लॉन्च हुए आईफोन सिक्स, जिसकी कीमत लगभग सिक्सटी थाउजेंड रुपीस थी, ये फोन उस उनतीस करोड़ रुपीस के कंप्यूटर से भी कहीं ज्यादा फास्ट था, जिसका इस्तेमाल नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अपोलो मून लैंडिंग मिशन के लिए यू एस ए द्वारा किया गया था। अब आप सोचेंगे कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। देखिए, जादू है सेमीकंडक्टर्स का, जिनसे हुए टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से एक टाइम में कमरे के बराबर जगह लेने वाले कंप्यूटर कंपोनेंट्स आज हमारी स्मार्ट वॉचेज में लगी छोटी सी चिप में ही फिट हो जाते हैं, और वो भी लगातार गिरती कीमतों के बीच। आप देखेंगे तो इसी का नतीजा है कि आज सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को मॉडर्न टेक्नोलॉजी की बैकबोन कहा जाता है, जहां टेलीकम्युनिकेशन से लेकर ऑटोमोटिव तक हर सेक्टर के एडवांसमेंट और टेक्नोलॉजिकल सस्टेनेबिलिटी इसी सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री पर निर्भर करती है। और जिस गति से हमारी दुनिया एक डिजिटाइज्ड फ्यूचर की ओर बढ़ रही है, उसमें सेमीकंडक्टर्स के इस राइजिंग सिग्निफिकेंस ने सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग को लेकर एक ग्लोबल रेस शुरू कर दी है, जहां हर कोई एक दूसरे को पीछे छोड़ना चाहता है, जिसमें भारत भी अपनी कमर कस चुका है और पूरी जी जान से देश में एक सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम डेवलप करने में लगा हुआ है। लेकिन देखा जाए तो उसकी कोशिश आज से नहीं बल्कि पिछले छह से सात दशकों से जारी है। दोस्तों, पर ताज्जुब की बात यह कि अपने इन सभी प्रयासों के बावजूद भी आज भारत इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमीकंडक्टर्स के मामले में पूरी तरीके से इंपोर्ट पर ही डिपेंडेंट है, जहां साल दो हज़ार बाईस में भारत की semiconductor industry सत्ताईस बिलियन यू एस डॉलर से भी ज्यादा की थी, मगर इसमें से नब्बे परसेंट के लिए वो दूसरे देशों पर ही डिपेंडेंट था, जिसमें सबसे बड़ा शेयर भारत के धुर विरोधी चाइना का है। दोस्तों, ऐसे में इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स इस बात को पॉइंट आउट करते हैं कि शायद भारत सेमीकंडक्टर के इस ग्लोबल रेस में अपनी ट्रेन मिस कर चुका है और आज भारत जिस सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को बिल्ड करने की कोशिश में लगा हुआ है वो असल में एक लॉस्ट कॉज है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर वो क्या कारण है कि भारत जिनकी वजह से इस रेस में पिछड़ गया है, और उससे भी महत्वपूर्ण सवाल यह कि आखिर कैसे वो अपने पड़ोसी देशों जापान और ताइवान से सीख लेकर फिर से हारी हुई बाजी को पलट सकता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर डिटेल में चर्चा करेंगे। ये topic U P S C mains G S paper three के इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड सेक्शन के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और आपको इससे रिलेटेड एक मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा। स्वागत है आप सभी का studyiq में। अनुराग पांडे नाम है हमारा, और ऐसी तमाम लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट के लिए आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल से जुड़ सकते हैं या वीडियो के कमेंट बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके भी आप वीडियोस को एंजॉय कर सकते हैं।
दोस्तों, सेमीकंडक्टर्स वो मटेरियल होते हैं जिनकी इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टिविटी मेटल जैसे कंडक्टर्स और नॉन कंडक्टर्स या इंसुलेटर्स के कहीं बीच में होती है। ये टिपिकली सिलिकॉन के बने होते हैं, जबकि कभी कभी इसके लिए जर्मेनियम और गैलियम आर्सेनाइड जैसे मटेरियल्स भी यूज किए जाते हैं। आप देखेंगे तो अक्सर इनकी सिलेक्टिव कंडक्टिविटी प्रॉपर्टीज को डोपिंग की मदद से आर्टिफिशियली अल्टर करके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के कंपोनेंट्स को बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। आज की तारीख में सेमीकंडक्टर्स की मदद से बने चिपसेट्स, इंटीग्रेटेड सर्किट्स और माइक्रोचिप्स टीवी और मोबाइल फोन जैसे कॉमनली यूज्ड इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से लेकर automobiles, drone and defence technology, satellite, industrial electronics, medical electronics, automation, I T hardware और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जैसी सभी मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस और टेक्नोलॉजीज में इनका इस्तेमाल किया जाता है, जो इसे एक बेहद ही क्रूशियल सेक्टर बना देता है। दोस्तों, ऐसे में एक्सपर्ट्स का मानना है कि जैसे एक टाइम में ऑयल और गैस ने जियोपॉलिटिक्स को डोमिनेट किया था, वैसे ही आने वाला टाइम सेमीकंडक्टर और चिप टेक्नोलॉजी का है। यही वजह है कि जब कोविड क्राइसिस और ग्लोबल लॉकडाउन की वजह से सेमीकंडक्टर चिपसेट्स का प्रोडक्शन नेगेटिवली इफेक्ट हुआ तो इससे पैदा हुई चिप शॉर्टेज का असर मोबाइल फोन से लेकर ऑटोमोबाइल्स के प्रोडक्शन तक में दिखाई दिया। और तो पहली बार दुनिया ने रियलाइज किया कि कैसे वो अपने चिप्स के लिए ताइवान और चाइना पर डिपेंडेंट है और कैसे इन सभी इलेक्ट्रॉनिक्स के इंपॉर्टेंट मैन्युफैक्चरिंग पर मोर और लेस चाइना का ही कंट्रोल है। मैकेंजी के एक रिसेंट रिपोर्ट के मुताबिक जो ग्लोबल सेमीकंडक्टर मार्केट दो हज़ार इक्कीस में पाँच सौ नब्बे बिलियन डॉलर का था, उसके दो हज़ार तीस तक वन ट्रिलियन डॉलर के मार्क को क्रॉस कर जाने की उम्मीद है। साथ ही मिलिट्री इक्विपमेंट से लेकर कम्युनिकेशन सिस्टम्स व सैटेलाइट्स तक के लिए ये क्रिटिकल सेमीकंडक्टर्स आने वाले टाइम में किसी भी देश की सिक्योरिटी के लिए बहुत ही क्रूशियल होंगे। यही वजह है कि आज हर देश, यहाँ तक कि यू एस, ई यू और जापान जैसे ट्रेडिशनल सेमीकंडक्टर हब्स भी खुद को इस क्षेत्र में रीडिस्कवर और रीस्टैब्लिश करने में लगे हुए हैं, जिससे वो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की फिफ्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में पीछे न रह जाएं। वहीं अगर हम बात भारत की करें तो डेलॉइट की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में सेमीकंडक्टर्स का मार्केट दो हज़ार छब्बीस तक बढ़ करके पचपन बिलियन यू एस डॉलर्स के आंकड़े को पार कर लेगा, जहां इस मार्केट साइज के साठ परसेंट शेयर को smartphones and wearables, automotive components और कंप्यूटिंग एंड डेटा स्टोरेज के रूप में सिर्फ तीन इंडस्ट्रीज ही ड्राइव कर रही हैं। यही नहीं, डेलॉइट की ही टी एम टी यानी कि technology media and entertainment telecom report दो हज़ार तेईस के मुताबिक साल दो हज़ार तीस तक के मार्केट एक्सपेंड होकर के पचासी बिलियन यू एस डॉलर के आंकड़े को पार कर जाएगा और इस सेक्टर में छह लाख से अधिक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज पैदा होंगी। दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू करें उससे पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। दोस्तों, प्रीलिम्स को यू पी एस सी की परीक्षा का आयरन गेट माना जाता है। इस एग्जाम का सिलेक्शन रेट वन परसेंट से भी कम है। इसी मुश्किल को समझते हुए studyiq आपके लिए लाया है एस I P plus यानी success in prelims plus programme, जिसके अंतर्गत मात्र नब्बे दिनों में आप प्रीलिम्स के आयरन गेट को क्रॉस करने में सक्षम हो जाएंगे, क्योंकि इस प्रोग्राम में आपको भारत की सबसे बेहतरीन फैकल्टीज से दो सौ प्लस आवर्स की लाइव रिवीजन क्लासेस मिलेंगी और इन लेक्चर्स के बाद आपको रिवीजन बुकलेट्स भी मिलेंगी, जिससे आप स्टैटिक और करंट कंटेंट को रिवाइज कर पाएंगे। साथ ही इसमें सीसैट की workshops, U P S C simulator test और ऑल India ओपन टेस्ट भी शामिल हैं। साथ ही कोर्स में सभी एन सी ई आर टीज और स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स को भी कवर किया जाएगा।
दोस्तों, अगर अभी आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं and ANLIVE coupon code का इस्तेमाल करते हैं तो इलेवन थाउजेंड से भी ज्यादा के प्राइस वाले इस कोर्स को मात्र four thousand four hundred ninety nine में ही अवेल कर सकते हैं। इस कोर्स से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो आइए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। देखा जाए तो अभी बात सही कि आज की स्थिति में भारत दुनिया का second largest mobile phone producer और एक लीडिंग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मैन्युफैक्चरर है, लेकिन सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री और खासतौर पर इसके डिजाइनिंग और डेवलपमेंट के मामले में भारत फिलहाल अभी कोसों दूर खड़ा नजर आता है। और यही वजह है कि भारत भी बीते कई दशकों से खुद को एक ग्लोबल सेमीकंडक्टर हब के रूप में एस्टेब्लिश करने का प्रयास कर रहा है। दोस्तों, भारत को सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में एस्टेब्लिश करने का पहला मौका नाइनटीन सिक्सटीज़ में ही मिल गया था, मगर ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स और रिग्रेसिव रेगुलेशंस की वजह से भारत ने देश में फेयरचाइल्ड सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को एस्टेब्लिश करने का मौका खो दिया। यहाँ तक कि co founder of Intel Robert Noyce nineteen sixty nine में भारत भी आए थे, जहां उनकी कोशिश थी कि भारत में सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को सेटअप करने के लिए संभावनाएं तलाशी जाएं, लेकिन उस समय की गवर्नमेंट की इनवर्ड लुकिंग पॉलिसीज ने इंटेल के साथ ही साथ बहुत से ग्लोबल जायंट्स को भारत आने से रोक दिया। देखा जाए तो नाइनटीन सेवेंटीज़ में ही भारत ने समझ लिया था कि आने वाले टाइम में इलेक्ट्रॉनिक चिप बहुत ही क्रूशियल होने वाली है, जिसकी वजह से हमने एक बेहद ही विजनरी स्टेप लेते हुए यह फैसला किया कि भारत भी अपने खुद की इलेक्ट्रॉनिक चिप डिजाइन और मैन्युफैक्चर करेगा, जिसे लेकर देश की पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स ने एक अच्छा स्टार्ट लिया, मगर वो भी इसे लॉन्ग टर्म में कैपिटलाइज करने में सफल नहीं हो पाए। For example, Bharat Electronics Limited immense potential होने के बाद भी खुद को सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में कॉम्पिटिटिवली एस्टेब्लिश नहीं कर पाया, जहां ना तो उसके पास वो वॉल्यूम था और ना ही state of the art technology जो उसे इंडस्ट्री लीडर बना सके। दोस्तों, इसी कड़ी में नाइनटीन एटी थ्री में government owned entity S C L यानी कि सेमीकंडक्टर कॉम्प्लेक्स लिमिटेड को मोहाली में सेटअप किया गया, जिसने इस इंडस्ट्री में करंट जायंट ताइवान के उतरने से पहले ही सेमीकंडक्टर्स का प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया था। लेकिन नाइनटीन एटी नाइन में हमारा ड्रीम उस टाइम टूट गया जब एस सी एल में आग लग गई और इस एक्सीडेंट में देखते देखते साठ करोड़ के इंपोर्टेड इक्विपमेंट भी स्वाहा हो गए। दोस्तों, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह कि ये वो टाइम था जब भारत इकोनॉमिक क्राइसिस और बहुत से इंटरनल इश्यूज से गुजर रहा था। ऐसे में एस सी एल को जल्द से जल्द फिर से एक नया जीवन देना भारत के लिए बहुत मुश्किल था, जबकि वही टाइम था जब दुनिया भर में टी वी और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स घर घर तक अपनी पहुंच बना रहे थे। लेकिन दुनिया भारत के लिए आखिर कहाँ रुकने वाली थी। जहां को दुनिया में इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट के फील्ड में चिप की डिमांड बढ़ी, वहीं मांग को पूरा करने के लिए ताइवान के रूप में एक नए ग्लोबल मैन्युफैक्चरर का उदय हुआ। दोस्तों, अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर ये हुआ कैसे, तो हम आपको बता दें कि वो दौर था जब यू एस और जापान जैसे ग्लोबल इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरर्स अपनी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट को कट डाउन करने और सारी दुनिया के इलेक्ट्रॉनिक मार्केट पर अपना एकाधिकार जमाने के लिए एशिया की ओर देख रहे थे, जहां वो ऐसे डेस्टिनेशन चाहते थे जो उन्हें चीपर लेबर और गुड इंफ्रास्ट्रक्चरल बेस प्रोवाइड कर सके। ऐसे में जहां को भारत और दूसरे Asian emerging markets foreign investments और प्राइवेटाइजेशन के लिए अपने दरवाजे बंद किए बैठे थे, वहीं गुड रोड्स, रेलवेज और रिलायबल इलेक्ट्रिसिटी से लैस ताइवान ने इस मौके को दोनों हाथों से भुनाया।
जबकि उस टाइम भारत अपने policy paralysis, lack of coherent vision और अस्थिर सरकारों की वजह से फॉर्मल पॉलिसी मेकिंग में इनऑर्डिनेट डिलेज से जूझ रहा था, जिसके चलते कहीं ना कहीं यही वो क्षण था जब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमीकंडक्टर चिप मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में पिछड़ गया और जो मौका भारत ने खोया उसी का नतीजा है कि आज दुनिया के मोस्ट एडवांस्ड सेमीकंडक्टर्स का नब्बे परसेंट अकेले ताइवान ही मैन्युफैक्चर करता है और यही उसे इस फील्ड में एक वर्चुअल मोनोपोली देता है, जिसमें भी मैन्युफैक्चरिंग मोर और लेस एक ही एंटिटी के अंडर है और इसका नाम है ताइवान सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कॉर्पोरेशन। दोस्तों, इसी तरीके से मिड टू थाउजेंड्स में भारत इंटेल को अपने यहाँ पर अट्रैक्ट कर पाने में कामयाब रहा, जिसके चलते इंटेल कॉर्पोरेशन ने अपनी मैन्युफैक्चरिंग वियतनाम में शिफ्ट कर दी। हालांकि इसका मतलब ये नहीं कि भारत हाथ पे हाथ धरे बैठा रहा, बल्कि साल दो हज़ार सात और फिर साल दो हज़ार बारह में भारत ने देश में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को स्टैब्लिश करने के लिए स्पेशल इंसेंटिव पैकेज फॉर्म किए, मगर इन दोनों अटेम्प्ट्स में भारत के हाथों कोई खास सफलता हासिल नहीं हुई। लेकिन खुद को ग्लोबल सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में एस्टेब्लिश करने के लिए भारत सरकार ने बीते तीन से चार सालों में बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप्स लिए हैं, जिन्हें देख करके एक बार फिर से उम्मीद की किरण नजर आने लगी है। दोस्तों, भारत में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के इकोसिस्टम को डेवलप करने के लिए भारत सरकार ने साल दो हज़ार इक्कीस में ही इंडियन सेमीकंडक्टर मिशन के अंडर छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए की इंसेंटिव स्कीम को लॉन्च कर चुकी है। साथ ही भारत का एम है कि वो दो हज़ार चौबीस तक देश में सेमीकंडक्टर से रिलेटेड कम से कम सौ प्रोमिनेंट स्टार्टअप्स बिल्ड करे और खुद को एक ग्लोबल इनोवेशन हब के रूप में स्थापित करे, जहां बीते साल ही पी एम मोदी ने उन सभी कंपनीज को पचास परसेंट तक की फाइनेंशियल एड देने की घोषणा की थी जो भारत में सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स लगाने में इच्छुक हैं। दोस्तों, यानी अब तक सेंट्रल गवर्नमेंट ने देश में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करने के लिए अपनी प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के अंडर एक हज़ार छह सौ करोड़ का डिसबर्समेंट भी कर चुकी है। देखा जाए तो भारत सरकार के प्रयासों का ही नतीजा है कि दुनिया भर के सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरर्स आज भारत में अपनी इंडस्ट्रीज को सेटअप करने के लिए रुचि दिखा रहे हैं, जहां बीते साल U S based semiconductor giant Micron वो पहली कंपनी बनी जिसने भारत में अपनी सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट एस्टेब्लिश करने की घोषणा की, जहां दो पॉइंट सात पाँच बिलियन यू एस डॉलर्स की लागत से गुजरात के साणंद में इस फैक्ट्री को एस्टेब्लिश किया जा रहा है। देखा जाए तो इसी कड़ी में हाल ही में भारत के यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने घोषणा की है कि इस फैक्ट्री के जरिए दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक भारत अपनी पहली made in India chip launch करेगा, जिसको लेकर के अंदाजा लगाया जा रहा है कि जैसे ही ये made in India chip market में आएगी, भारत में मोबाइल फोन्स, कंप्यूटर्स और मेडिकल इक्विपमेंट्स के अलावा अप्लायंसेज और गेमिंग हार्डवेयर के दाम तेजी से गिरने लगेंगे। साथ ही I T minister की ओर से हाल ही में बात सामने आई कि भारत सरकार एट प्रेजेंट सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग से जुड़े नौ प्रपोजल्स पर विचार कर रही है। आप देखेंगे तो इसी बीच चिप मेकर ए एम डी ने भी नवंबर दो हज़ार तेईस में बेंगलुरु में five lakh square foot campus unveil किया है, जहां उसका primary focus three D stacking, artificial intelligence और मशीन लर्निंग सहित सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी का डिजाइन और डेवलपमेंट है। जबकि इसराइल की टावर सेमीकंडक्टर ने भी गवर्नमेंट से साल दो हज़ार चौबीस में देश में फैब्रिकेशन फैसिलिटी स्टैब्लिश करने को लेकर गाइडेंस मांगा है। दोस्तों, इसी तरीके से हाल ही में U S semiconductor giant Qualcomm ने भी नोएडा, चेन्नई, बेंगलुरु व हैदराबाद सहित देश के बहुत से शहरों में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्रीज को स्टैब्लिश करने में अपना इंटरेस्ट शो किया है। यही नहीं, वो नियर फ्यूचर में इंडियन गवर्नमेंट और टाटा ग्रुप के साथ मिलकर अपने सभी पी सी चिप्स की लोकल पैकेजिंग करने की दिशा में भी कदम उठा रही हैं।
साथ ही सिक्स जी टेक्नोलॉजी के लोकल डेवलपमेंट को लेकर के भी क्वालकॉम तेजी से आगे बढ़ रहा है। देखा जाए तो इसी सिलसिले में कुछ टाइम पहले भारत और जापान के बीच एम ओ you sign हो चुके हैं, जहां जापान भारत के साथ मिलकर के भारत में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को एस्टेब्लिश करने में सहयोग देने के लिए वचनबद्ध है। सो ऐसे में भारत की ओर से लगातार हो रहे प्रयासों और दुनिया भर से भारत को मिल रहे प्रपोजल्स को देखते हुए ऐसा मालूम होता है कि वो दिन दूर नहीं जब जल्दी भारत भी इलेक्ट्रॉनिक और सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के फील्ड में अपना खुद का फुल फ्लेज्ड इकोसिस्टम डेवलप कर लेगा। लेकिन अगर हम एक्सपर्ट्स की माने तो रास्ता इतना भी आसान नहीं है और भारत की राह में से बहुत से रोड़े हैं जिनको दूर किए बिना भारत आगे नहीं बढ़ सकता है। दोस्तों, अगर हम देश के साथ साथ ग्लोबल सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर गौर करें तो हम ये पाएंगे कि भारत की राह आसान नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अट्रैक्टिव स्कीम्स के बाद भी इंटेल, सैमसंग और ग्लोबल फाउंड्रीज इत्यादि जैसे ग्लोबल सेमीकंडक्टर जायंट्स भारत में कोई मैसिव इन्वेस्टमेंट करते दिखाई नहीं दे रहे हैं। जबकि अगर हम यू एस पर गौर करें तो उसने बीते साल ही सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग जायंट को अपने देश में अट्रैक्ट करने के लिए चिप्स यानी कि creating helpful incentives to produce semiconductor act pass किया है, जहां वो इन फर्म्स को पचास बिलियन डॉलर्स की गवर्नमेंट सब्सिडीज प्रोवाइड कर रहा है। जिसके साथ ही टी एस एम सी ने एरिजोना में फैब एस्टेब्लिशमेंट करने के लिए चालीस बिलियन डॉलर का कमिटमेंट दे दिया है, जहां वो ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स तक अब तक की सबसे एडवांस चिप मैन्युफैक्चर करने का टारगेट भी तय कर चुका है। आप देखेंगे तो इसी तरीके से साल दो हज़ार इक्कीस में सैमसंग के घर साउथ कोरिया में भी चार सौ पचास बिलियन डॉलर्स के इन्वेस्टमेंट से चिप मैन्युफैक्चरिंग को पुश करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है, जहां बीते साल उन्होंने के चिप्स एक्ट भी अनाउंस कर दिया था, जिसके अंडर वो इन सभी कंपनीज को डबल टैक्स बेनिफिट प्रोवाइड कर रहे हैं जो साउथ कोरिया में जाकर अपने सेमीकंडक्टर चिप्स बनाते हैं। सिमिलरली ई यू का भी अपना खुद का चिप्स एक्ट है, जिसके अंडर वो चालीस बिलियन डॉलर सब्सिडीज प्रोवाइड कर रहे हैं। साथ ही भारत में माइक्रोन सहित जिन कंपनीज ने अपने प्लांट सेटअप भी नहीं किए हैं वो भी ए टी एम पी यानी assembly test and packaging plant ही है, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग इन्वॉल्व नहीं होती है, बल्कि चिप मैन्युफैक्चरिंग का लास्ट स्टेज है, जिसके पहले डिजाइन, डेवलपमेंट और फैब्रिकेशन के इंपॉर्टेंट स्टेप्स भारत में नहीं किए जा रहे हैं। जबकि अगर हम भारत के टावर इंडस्ट्रीज के प्लान पर गौर करें तो हम ये पाएंगे कि ये भी भारत में पैंसठ नैनोमीटर और चालीस नैनोमीटर की चिप मैन्युफैक्चर करने की योजना बना रहे हैं, जो कि सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के लिहाज से कोई कटिंग एज टेक्नोलॉजी नहीं है। दोस्तों, ऐसे में भारत के लिए सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरर बनने की राह आसान नहीं होने वाली है, लेकिन इसका कोई एक नहीं बल्कि बहुत से कारण हैं, जिसमें पहला lack of manufacturing infrastructure and technology constraints. दोस्तों, हालांकि भारत चिप डिजाइनिंग के फील्ड में एक्सेल कर रहा है, लेकिन उसके लिए चिप फैब्रिकेशन फैसिलिटीज को बिल्ड कर पाना अभी भी मुश्किल है। यही वजह है कि मित्सुबिशी इलेक्ट्रिकल India के एम डी काजुहिको तामुरू ने भी इंडियन इकोसिस्टम को सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग के लिए नाकाफी बताया है, जहां उन्होंने इस बात को पॉइंट आउट किया कि अभी भी भारत को एक full fledged semiconductor manufacturing industry setup करने के लिए चाइना और साउथ कोरिया जैसे टेक्नोलॉजिकली एडवांस कंट्रीज से भी टेक्नोलॉजी, मशीन्स और रॉ मटेरियल इंपोर्ट करने की जरूरत होगी, जिसे एक्वायर करना है दूसरे देशों से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में सालों लग जाते हैं। दूसरा है कैपिटल इंटेंसिटी।
दोस्तों, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को सेटअप करने के लिए सब्सटेंशियल इन्वेस्टमेंट की जरूरत होती है। यही वजह है कि स्मॉलर प्लेयर्स इस फील्ड में अपना भाग्य आजमाने का खतरा नहीं लेते हैं, जिसका एक बड़ा कारण यह भी कि चिप मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री एक हाई रिस्क इंडस्ट्री है, जिसका लेंथली जेस्टेशन पीरियड इसमें किए गए इन्वेस्टमेंट्स को और भी चैलेंजिंग बना देते हैं। दोस्तों, जहां एक चिप फाउंड्री को एस्टेब्लिश करने के लिए जरूरी इन्वेस्टमेंट को रिकवर करने में ही छह से आठ साल तक का टाइम लग जाता है, यदि सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन बिजनेस में किए गए इन्वेस्टमेंट को लेकर एक बार रिस्क ये भी है कि इसमें इन्वेस्ट किए गए बिलियंस ऑफ डॉलर्स को उस चिप टेक्नोलॉजी के ऑब्सोलीट होने से पहले रिकवर करना जरूरी है, जिसकी इकोनॉमिक वायबिलिटी के लिए सब्सटेंशियल प्रोडक्शन वॉल्यूम्स क्रिएट करना भी जरूरी होता है। ऐसे में केवल डोमेस्टिक मार्केट के लिए चिप फैब्रिकेशन इंडस्ट्री डेवलप करना देखा जाए तो इकोनॉमिकली वायबल नहीं है, लेकिन भारत में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री सेटअप करने के लिए सिर्फ कैपिटल एकमात्र हर्डल नहीं है। तीसरा है रिसोर्स कॉन्स्ट्रेंट्स। दोस्तों, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को सेटअप करने के लिए केवल लैंड एलोकेशन की जरूरत नहीं है, बल्कि इसे रन करने के लिए ultra pure water, stable water supply और स्पेशलाइज्ड गैसेस के अलावा वेफर्स जैसी स्पेसिफिक और कॉम्प्लेक्स रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जिन्हें पूरा करने में भारत के अधिकतर रीजन असमर्थ हैं। यही वजह है कि चिप फैब्रिकेशन के लिए ग्रीनफील्ड या फिर स्टैंड अलोन सेटअप बिल्ड नहीं कर सकता है। ये पूरी इंडस्ट्री एक इकोसिस्टम की तरह ही बिल्ड की जा सकती है, जहां लॉजिस्टिक्स से लेकर के रॉ मटेरियल तक और प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी से लेकर मार्केट तक सब कुछ एक्सेसिबल होना चाहिए। दोस्तों, चौथा कारण है लैकिंग टैलेंट पूल। हालांकि इसमें कोई दो राय नहीं कि भारत का यूथफुल टैलेंट पूल दुनिया भर में अपने स्किल्स का लोहा मनवा चुका है, लेकिन अगर हम रिपोर्ट्स की माने तो मैन्युफैक्चरिंग जैसे कॉम्प्लेक्स और न्यूली एडवांसिंग फील्ड के मामले में इंडियन टैलेंट पूल एक क्रिटिकल डेफिसिट से गुजर रहा है, जहां उसकी वर्कफोर्स में चिप डिजाइन, फैब्रिकेशन और टेस्टिंग जैसे सेक्टर में स्पेसिफिक स्पेशलाइज्ड स्किल्स की कमी है। यही वजह है कि बीते साल मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के ऑफिशियल के हवाले से रिपोर्ट किया गया कि भारत जिन सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स को एस्टेब्लिश करने की तैयारी में है, देखा जाए तो इनिशियल स्टेज पर उन्हें प्रॉपरली ऑपरेट करने के लिए हमें ये टैलेंट देश के बाहर से अट्रैक्ट करना होगा। और ऐसा इसलिए है क्योंकि साल दो हज़ार सत्ताईस तक भारत को अपने सेमीकंडक्टर प्लांट्स को ऑपरेट करने के लिए दस से तेरह हजार ह्यूमन रिसोर्स की जरूरत होगी। दोस्तों, ऐसे में इतनी बड़ी डिमांड को पूरा करने के लिए इनिशियल स्टेज पर भारत को स्किल्ड इमिग्रेटेड टैलेंट की जरूरत होगी, मगर इसके साथ ही साथ भारत को अपने टैलेंटेड यूथ को इसके लिए पैरेलली स्किल भी करना होगा। हालांकि इस दिशा में चिप्स टू स्टार्टअप जैसे प्रोग्राम को लॉन्च करके भारत सरकार ने ऑलरेडी अपना पहला कदम रख दिया है, जिसके जरिए सरकार का एम है कि वी एल एस आई यानी कि वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन और सेमीकंडक्टर्स के एम्बेडेड सिस्टम डिजाइन में पचासी हज़ार इंजीनियर्स को ट्रेन किया जाए। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर इन सब हर्डल्स को दूर करने को लेकर भारत अपने पड़ोसी देशों से क्या सीख सकता है, तो आइए अब इसको भी समझ लेते हैं। दोस्तों, अगर हम इस फील्ड में चाइना की सक्सेस स्टोरी पर गौर करें तो हम ये पाएंगे कि उसने भी सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में काफी let start किया था, मगर बीते दो दशकों में गवर्नमेंट के मैसिव फाइनेंशियल सपोर्ट के दम पर उसने दुनिया भर के सैकड़ों लॉस मेकिंग फैब्स एक्वायर किए। साथ ही लोअर मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट और टैलेंट एक्विजिशन और अपस्किलिंग के दम पर उसने खुद की फैब इंडस्ट्री बिल्ड की। साथ ही चिप मैन्युफैक्चर करने के लिए जरूरी रेयर अर्थ मटेरियल्स के मामले में चाइना की नेचुरल सुप्रीमेसी ने उसे एक एडेड एज प्रोवाइड किया है, जिसका नतीजा ये हुआ कि जब तक इस गेम के ट्रेडिशनल लीडर यू एस को इस बात की भनक लगी, तब तक चाइना चिप्स का एक मेजर प्रोड्यूसर बन चुका था, जहां वो बीते दो दशकों में लोअर प्रोडक्शन कॉस्ट के चलते यू एस और उसके द्वारा वेस्टर्न एलाइज द्वारा ट्रांसफर की जा रही फैब रिलेटेड टेक्नोलॉजी से खुद को एनरिच करता रहा। दोस्तों, ऐसे में भारत भी चाइना से सीखते हुए एक स्लो स्टार्ट कर सकता है, जहां वो directly cutting edge manufacturing technologies की ओर बढ़ने की बजाय ए टी एम पी यानी कि assembly, test and packaging plants को डेवलप करके एक्वायर टेक्नोलॉजी और step by step workforce skilling के जरिए धीरे धीरे फुल फ्लेज्ड सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग की ओर अपस्केल कर सकता है। दूसरी ओर अगर हम जापान की स्ट्रेटजी पर गौर करें तो हम ये पाएंगे कि आज से दो दशक पहले तक जापान सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग के मामले में एक अनराइवल्ड लीडर हुआ करता था, मगर बीते कुछ सालों में खुद को एक बार फिर से उसी पोजीशन में लाने के लिए प्रयास में है, जिसके लिए जापानीज गवर्नमेंट तेजी से अपने रेगुलेशंस को इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली बनाने और लोकल गवर्नमेंट की मदद से रिकॉर्ड टाइम पर लोकल इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप बिल्ड कर रहा है। साथ ही जापान आने वाले दस सालों में डोमेस्टिक प्रोडक्शन और प्रायोरिटी डोमेस्टिक शिपमेंट्स के लिए भी सब्सिडीज प्रोवाइड कर रहा है। देखा जाए तो जापान की इन्हीं पॉलिसीज का नतीजा है कि रिसेंट रिपोर्ट्स के मुताबिक बीते दो सालों में आप देखेंगे तो ताइवान के नौ से अधिक एस्टेब्लिश्ड चिप मैन्युफैक्चरर्स जापान में शिफ्ट हो चुके हैं, जहां ताइवान की chip making giant T S M C यानी कि ताइवान सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने बीते हफ्ते जापान में अपनी पहली फैक्ट्री एस्टेब्लिश कर ली है और इस फैक्ट्री का चालीस परसेंट कॉस्ट जापानीज गवर्नमेंट ने बियर किया है। साथ ही टी एस एम सी ने अपने प्रेस रिलीज में यह भी घोषणा की है कि वो एक साल के भीतर जापान में अपने दूसरे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को भी शुरू करने वाला है। आपको बता दें कि टी एम सी के इस प्लांट की खास बात यह कि एक्सटेंसिव गवर्नमेंट सपोर्ट और twenty four into seven construction की मदद से ये प्लांट केवल दो साल में ही बनकर तैयार हो गया है, जबकि नॉर्मली ऐसे प्लांट्स को तैयार होने में फाइव टू सिक्स इयर्स का टाइम लगता है और ऐसे में इंडियन गवर्नमेंट को भी इस दिशा में कदम उठाने की जरूरत है। दोस्तों, हाल ही में भारत ने अपने मेजर बॉटलनेक को दूर करने के लिए फिर से एक बार मोहाली स्थित सेमीकंडक्टर लैब को मॉडर्नाइज करने का फैसला किया है, जहां इंडियन गवर्नमेंट इसके लिए one point two billion U S dollar का मैसिव इन्वेस्टमेंट भी करने वाली है। साथ ही Indian government India semiconductor research institute establish करने की दिशा में भी आगे बढ़ रही है और इस तरह ए आई सी टी ने देश भर में इस फील्ड के टैलेंट को ट्रेन करने के लिए कोर्सेज लॉन्च कर दिए हैं। दोस्तों, अब ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले टाइम में भारत किस तरीके से सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग जायंट बनने के अपने दशकों पुराने सपने को पूरा करता है। दोस्तों, आपके इस पर राय क्या है, हम इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और यह आज का हमारा मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन, आप इसका भी जवाब हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं।
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।